Hello everyone, welcome to Chartered Education. इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं हम ICAI की बिग अनाउंसमेंट के बारे में सभी सीए स्टूडेंट्स के लिए जो भी अपकमिंग मई एंड जून 23 में एग्जाम देने जा रहे हैं, चाहे आप CA Foundation intermediate final level से बिलोंग करते हो। अनाउंसमेंट में जो इंस्टीट्यूट ने एग्जाम फॉर्म में क्या क्या चेंजेस हुए हैं जिसकी वजह से सीए स्टूडेंट्स को रिलैक्सेशन मिलती है एग्जाम फॉर्म फिल करते समय। सो, पहले के टाइम में जब आप एग्जाम फॉर्म फिल किया करते थे सीए स्टूडेंट्स, तो उसमें जो है उनको एग्जाम फॉर्म फिल करते समय जो है डिक्लेरेशन भी अपलोड करना पड़ता था। जी हाँ, डिक्लेरेशन बेसिकली एक फॉर्मेट होता था, उसको आपको प्रिंट आउट करवाना पड़ता था, उसके बाद उसे, उसे अटेस्ट करवाना पड़ता था और फिर उसको स्कैन करके फिर एग्जाम फॉर्म फिल करते समय अपलोड करना पड़ता था। CA Foundation और सीए इंटरमीडिएट फाइनल वाले स्टूडेंट्स जो कि आर्टिकलशिप परस्यू कर रहे होते हैं, लेकिन एट प्रेजेंट में ये सब कुछ करने की स्टूडेंट्स को कोई भी रिक्वायरमेंट नहीं होती। जब आप एग्जाम फॉर्म फिल करते हैं CA Foundation वाले students, so exam form fill करते समय ही सेल्फ डिक्लेरेशन करके टेक्स्ट होता है, उसमें जो है आपको जैसे आप स्क्रीन में देख सकते हैं I agree में सिर्फ सिंपली क्लिक कर देना होता है, तो यही आपका जो है सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म हो जाता है। आपको अलग से कुछ डॉक्यूमेंट अपलोड करने की रिक्वायरमेंट नहीं पड़ती। लेकिन जो भी स्टूडेंट इंटरमीडिएट फाइनल के होते हैं, आर्टिकलशिप ऑनगोइंग होती है, उनको जो है आर्टिकलशिप रिलेटेड डिक्लेरेशन होती है वो भी बिना कुछ अपलोड करे एग्जाम फॉर्म सक्सेसफुली फिल कर लेते हैं। जैसे ही वो एग्जाम फॉर्म फिल कर लेते हैं तो उनके सामने एक ऐसा मैसेज पॉपअप हो जाता है जिसमें उसमें लिखा होता है your examination form has been submitted successfully and is pending for approval at your principal end, जिसमें उनकी प्रिंसिपल का नेम और आईडी मेंशन होता है। तो सिंपली स्टूडेंट्स को क्या करना पड़ता है, अपने प्रिंसिपल को रिक्वेस्ट करना पड़ता है कि वो अपने एसएसपी पोर्टल में लॉगिन करे, डैशबोर्ड में जाके आपके जो एग्जाम फॉर्म को अप्रूव कर दे। और जैसे ही आपका एग्जाम फॉर्म आपका प्रिंसिपल अप्रूव कर देता है तो आपको जो है मैसेज शो हो जाता है your principal has approve your examination form, we wish you success ahead. तो जो इंटरमीडिएट फाइनल में पर्टिकुलर आर्टिकलशिप ऑनगोइंग होती है जिनकी, उनको ये एक एडिशनल स्टेप करना पड़ता है। बाकी अब रिमेनिंग बचते हैं इंटरमीडिएट जो कि फाउंडेशन रूट से है, जिन्होंने आर्टिकलशिप ज्वाइन नहीं करी, उनको ऐसा कुछ भी करने की रिक्वायरमेंट नहीं पड़ती है। सो ये आप देख सकते हैं रिलैक्सेशन होता है ये सभी सीए स्टूडेंट के लिए एग्जाम फॉर्म फिल करते समय। थर्ड फरवरी ऑनवर्ड्स आपके एग्जाम फॉर्म भी स्टार्ट होने वाले हैं, उसके रिगार्डिंग में भी आपको वीडियो देखने को मिल जाएगी कि एग्जाम फॉर्म कैसे फिल करते हैं। बाकी चैनल को SUBSCRIBE करके ऑल नोटिफिकेशन बेल बंद करना ना भूलेगा, क्योंकि यूट्यूब में एकमात्र चैनल है जिसमें आपको जो CA course related updates announcements मिल जाते हैं। Thank you so much for watching the video.